राधे राधे एवरीवन, आप सभी का हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ pradosh Vrat का उद्यापन। आप अपने घर पर सरल तरीके से और बिल्कुल सिंपल तरीके से अगर करना चाहते हैं तो किस विधि से जो है ना आप कर सकते हैं। वैसे तो देखिए किसी ब्राह्मण को बुलाकर आपको अपने घर में जो है ना रुद्र अभिषेक करवाना चाहिए। अगर ऐसी व्यवस्था नहीं हो पा रही है और आर्थिक स्थिति इस प्रकार की नहीं है तो जो है ना आप सिंपल तरीके से जो है ना pradosh Vrat का उद्यापन आप स्वयं भी कर सकते हैं। तो सबसे पहले जो है ना हमने जो है ना इस तरह से भगवान शिव की जो है ना चौकी लगा ली है। सफ़ेद कलर का नीचे आप कोई कपड़ा बिछा सकते हैं। उसके बाद जो है ना भगवान के दाहिनी ओर यहाँ पर मैंने घी का दीपक रख दिया है, इसे अभी प्रज्वलित भी करूँगी। तो देखिए सबसे पहले आपको दीपक प्रज्वलित करना है। तो देखिए हमने यहाँ पर घी का दीपक जो है ना प्रज्वलित कर लिया है। और उसके बाद जो है ना अगर आपके पास भगवान शिव पार्वती की इस तरह की तस्वीर है तो आप पूजा में तस्वीर भी आप ज़रूर रखें। उस, उसके बाद जो है ना मैंने एक चांदी की प्लेट ले ली है। अगर आपके पास चांदी की प्लेट नहीं है तो जो भी प्लेट आपके पास है वो प्लेट आप यहाँ पर रख सकते हैं। और उसके बाद जो है ना सबसे पहले हम दीपक का यहाँ पर पूजन करेंगे। तो पूजा में सबसे पहले दीपक का पूजन किया जाता है। मैंने यहाँ पर देखिए फूल चढ़ा दिया है। दीपक पर जो है ना रोली और चावल की जो है ना छोटी छोटी सी बिंदियाँ मैं इस तरह से लगा दूंगी तो दीपक का जो है ना पूजन हो जाएगा। उसके बाद देखिए अगर आपके पास शिवलिंग है घर पर, शिव पार्वती शिव जी हैं, पार्वती जी हैं, गणेश जी हैं, पूरा उनका शिव परिवार अगर आपके पास है तो इस प्लेट में जो है ना स्वास्तिक बनाकर उन्हें यहाँ पर विराजमान कर लें। अगर नहीं है तो आप मिट्टी का शिव परिवार ज़रूर बनाएं। वैसे तो देखिए पार्थिव शिव परिवार का अभिषेक करने का अनंत गुना फल हमें प्राप्त हो। शिव परिवार अब का अभिषेक करना जो है ना व्रत में बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। मिट्टी का बनाते हैं अति उत्तम है। अगर मिट्टी नहीं है आपके आसपास तो जो है ना जो भी आपके घर में शिव परिवार है उसकी भी जो है ना आप यहाँ पर अभिषेक जो है ना ज़रूर करें, क्योंकि भगवान शिव का अभिषेक करने का बहुत ज़्यादा महत्व रहता है। तो सबसे पहले मैंने एक बेलपत्र लिया है। बेलपत्र को उल्टा करके जो है ना इस तरह से मैं बिछा दूंगी। शिव परिवार को इस बेलपत्र के ऊपर जो है ना विराजमान कर दूंगी। जब भी आप भगवान शिव की जलहरी रखें तो याद रखें जलहरी का जो मुख होता है वो उत्तर दिशा की ओर होना चाहिए। और इस तरह से जो है ना मैंने अपनी भगवान शिव की जलहरी का मुख जो है ना उत्तर दिशा की ओर कर दिया है। सामने पार्वती जी बैठी हैं, बगल में जो है ना गणेश जी बैठे हैं। तो इस तरह से जो है ना विराजमान किया जाता है। मेरे पास नंदी जी नहीं है इसलिए मैंने यहाँ पर विराजमान नहीं किए हैं। तो इस तरह से जो है ना सबसे पहले आपको भगवान शिव का, गणेश जी का, पार्वती जी का, नंदी का और कार्तिकेय का मन में आपको ध्यान ज़रूर करना है। तो ध्यान करते हुए मैंने पुष्प और चावल चढ़ा दिए हैं। उसके बाद जो है ना मैं भगवान शिव को स्नान करा रही हूँ गंगा जल से। तो जल में आप गंगा जल ज़रूर मिला लें। सबसे पहले आपको गणेश जी को स्नान कराना है, उसके बाद पार्वती मैया को, उसके बाद नंदी जी को, कार्तिकेय को और फिर बाद में आपको भगवान शिव को स्नान करवाना है। तो क्रम इसी क्रम से जो है ना भगवान शिव परिवार की पूजा होती है। कोई भी पूजा करे क्रम यही रहता है। तो मैंने यहाँ पर सबसे पहले जो है ना गंगा जल से स्नान कराया, उसके बाद जो है ना मैं यहाँ पर पंचामृत से स्नान करा रही हूँ। तो पाँचों चीज़ों से मिलकर पंचामृत बनता है, आपको पता होगा। उसके बाद जो है ना मैंने यहाँ पर शुद्ध जल से अभिषेक भगवान शिव का जो है ना स्नान कराया है। और इसके बाद जो है ना आप चाहें तो कच्चे दूध से जो है ना भगवान शिव का अभिषेक भी कर सकते हैं। तो अगर आप रुद्री से करना चाहते हैं, आपको रुद्री आती है तो भगवान किसी बड़े बर्तन में जो है ना भगवान शिव को स्थापित करें अगर आप रुद्री से अभिषेक कर रहे हैं। और अगर वैसे भी आप अभिषेक कर रहे हैं तो बड़ा बर्तन में जो है ना भगवान शिव को स्थापित करेंगे ना तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। मैंने तो देखिए यहाँ पर आपको करके बताया, तो छोटे से बर्तन में जो है ना करके दिखा दिया है आपको। और नमः शिवाय का अगर आपको रुद्री नहीं आती तो नमः शिवाय का जप करते हुए जो है ना भगवान शिव का आप अभिषेक ज़रूर करें। इसके बाद जो है ना मैंने यहाँ पर भगवान का अंग पोषण किया है। और उसके बाद जो है ना मैंने इत्र लगाया है। और इत्र कौन सा लगाया है मैंने आपको दिखाया था, गुलाब वाला इत्र जो है ना मैंने भगवान को लगाया है, क्योंकि अभी गर्मियाँ पड़ने लगी हैं तो गर्मियों के हिसाब के के जो है ना इत्र लगाए जाते हैं। तो इत्र लगा दिया है, बहुत अच्छी बढ़िया सी खुशबू जो है ना आ रही है। और उसके बाद जो है ना मैं यहाँ पर दो दो वस्त्र भगवान को अर्पित करूँगी। अगर आपके पास भगवान के वैसे वस्त्र हैं, पहनाने वाले कपड़े हैं, तो आप उन्हें भी पहना सकते हैं। अगर नहीं है तो इस तरह से जो है ना कलावा रूपी वस्त्र भी जो है ना भगवान को इस तरह से अर्पित किए जाते हैं। हमेशा दो वस्त्र अर्पित किए जाते हैं, एक धोती दूसरा दुपट्टा। तो दो दो वस्त्र जो है ना आपको अर्पित करने हैं। सबसे पहले गणेश जी को, फिर पार्वती माता को, और उसके बाद जो है ना नंदी जी, कार्तिकेय, मतलब जितने भी आपने यहाँ पर बैठा लिए हैं सबको आपको वस्त्र अर्पित करना है। उसके लास्ट में जो है ना भगवान शिव को आपको वस्त्र अर्पित करना है। इसके बाद गणेश जी को और भगवान शिव को जो है ना हम यहाँ पर जनेऊ अर्पित करेंगे। तो मैं यहाँ पर जनेऊ चढ़ा दूँगी इस तरह से। देखिए जनेऊ को एक सा आप ज़रूर कर लें, गुचुर बुचुर करके नहीं चढ़ाना है, ध्यान रखें इस बात का। तो एक सा मैंने जनेऊ करके जो है ना गणेश जी को अर्पित कर दिया है। उसके बाद भगवान शिव को मैं जनेऊ जो है ना अर्पित कर दूंगी। इसके बाद जो है ना मैं भगवान को चंदन और रोली का टीका करूंगी। पार्वती माता को मैंने रोली चढ़ा दी है और बाकी सभी को जो है ना मैं चंदन से इस तरह से टीका चढ़ करूंगी और चावल चढ़ा दूंगी। तो इस तरह से जो है ना भगवान शिव का पूजन किया जाता है। और माता पार्वती को जो है ना मैंने रोली का टीका लगा दिया है। इसके बाद जो है ना चावल भी ज़रूर चढ़ा दूंगी। और उसके बाद जो है ना आपको धूप और दीप दिखाना है भगवान शिव को। और इसके बाद जो है ना मैंने यहाँ पर बेलपत्र चढ़ाऊंगी। तो बेलपत्र की जो है ना डंडी तोड़कर चढ़ाई जाती है। क्यों तोड़कर चढ़ाई जाती है, मुझे किसी ने एक बार कमेंट किया था। तो बेलपत्र की डंडी में जो है ना पाप माना जाता है, इसी वजह से जो है ना पाप का दोष रहता है उसमें, इसीलिए जो है ना वो डंडी तोड़कर जो है ना बेलपत्र इस तरह चढ़ाया जाता है। और इसका कोई बड़ा कारण होगा तो वो भी मैं आपको बताऊंगी। इतना कारण जो है ना मुझे पता था तो मैंने आपके साथ यहाँ पर शेयर कर दिया। तो जितने बेलपत्र हों उतने बेलपत्र आप चढ़ा सकते हैं। और उसके बाद धतूरे के गटा अकौआ के फूल, ये सारी चीज़ें भी चढ़ाई जाती हैं। सेमी पत्री अगर मिल जाए तो ज़रूर चढ़ाएँ। एक सेमी पत्री चढ़ाने से जो है ना सौ बेलपत्र चढ़ाने का जो है ना फल प्राप्त होता है। उसके बाद जो है मैंने यहाँ पर फूल चढ़ा दिए हैं, तो फूल जो है ना भगवान के चरणों में मैंने अर्पित कर दिए हैं। इसके बाद लगाएंगे हम भोग। तो जो भी जिस समय में जो है ना मौसमी फल आता है उसी का जो है ना उस समय भोग लगाया जाता है। तो मैंने यहाँ पर जो है ना अंगूर का भोग लगा दिया है और यहाँ पर पांच तरह की मेवाओं का जो है ना मैंने यहाँ पर भोग लगाया है। उसके बाद किसी भी एक मिठाई का भोग ज़रूर लगाएं। तो इस तरह से जो है ना आपको भोग लगाया जाता है। उद्यापन के दिन जो भी आपने घर में भोजन बनाया है उसका भी भोग आपको ज़रूर लगाना है, क्योंकि उस दिन से जो है ना आप उस व्रत को जो है ना पूर्ण कर देते हैं और अपना जो भी खाना खाना है ना वो स्टार्ट कर देते हैं। तो इस तरह से जो है ना मैंने सारी चीज़ों का भोग लगा दिया है। भोग लगाने के बाद जो है ना अपने सीधे हाथ में आपको एक बेलपत्र रखना है, फूल रखना है। अपनी आर्थिक स्थिति के अनुसार, अपनी इच्छा के अनुसार जो भी दक्षिणा आप दान करना चाहते हैं वो दक्षिणा अपने हाथ में रख लें। थोड़े से चावल आप अपने हाथ में रखें और इस व्रत और pradosh Vrat की जो है ना आपको कथा पढ़नी है, तो कथा पढ़ लें। हाथ में ये सारा सामान रखकर ही आपको कथा पढ़नी है और कथा जैसे ही आपकी समाप्त हो जाए उसके बाद जो है ना इस व्रत का आपको संकल्प पूरा करना है। भगवान से मन ही मन में प्रार्थना करना है कि हमने इतने प्रदोष के व्रत जो है ना पूर्ण कर लिए हैं और भगवान जो है ना हमारी मनोकामना पूर्ण करे। और भगवान तो देखिए घट घट वासी है, हर जगह विराजमान है, आपके मन की हर चीज़ को समझते हैं, उनसे मांगने की कोई आवश्यकता नहीं होती। और व्रत जो है ना हम किसी चीज़ को मांगने के लिए तो बिल्कुल नहीं करते। व्रत करने से जो है ना और पूजा पाठ करने से जो है ना हमारे मन को शांति मिलती है, इसीलिए जो है ना हमें करने चाहिए। और भगवान तो हमारी हर मनोकामना पूर्ण कर ही देते हैं। और उसके बाद जो है ना आपको प्रदोष की कम से कम जो है ना एक पुस्तक जो, जो है ना किसी को आपको दान जरूर करनी चाहिए। वैसे तो देखिए ग्यारह पुस्तकों का महत्व रहता है, लेकिन कम अगर नहीं है स्थिति तो कम से कम एक पुस्तक का आप दान जरूर करें। और उसके बाद जो है ना आपको एक ब्राह्मण को जो है ना भोजन ज़रूर कराना है, इस बात का भी आप ध्यान रखें। और जिस ब्राह्मण को आप भोजन करा रहे हैं उसी को दक्षिणा दान कर दें और ये जो है ना पुस्तक जो है ना आप उन्हें दान करें। और इसके बाद जो है ना आपको यहाँ पर गुलाल चढ़ा दिया है मैंने, अबीर चढ़ा दिया है, सिंदूर चढ़ा दिया है, ये सारी चीज़ें भी आप ज़रूर चढ़ा दें। इसके बाद जो है ना हम यहाँ पर हवन की तैयारी करेंगे। हवन कुंड में जो है ना मैंने अग्नि प्रज्वलित कर ली है और जिस दिन आप उद्यापन करें उस दिन जो है ना हवन आपको ज़रूर करना चाहिए। तो बिल्कुल सूक्ष्म और छोटे तरीके से जो है ना मैं यहाँ पर हवन करना आपको दिखाऊंगी। तो हवन की लकड़ियाँ यानी उनको समिधा बोला जाता है, वो जो है ना आपको आसानी से मार्केट में मिल जाएंगी। अगर ना मिले तो गाय के गोबर के कंडा जो होता है ना जिसे उबला बोला जाता है, उससे भी आप हवन कर सकते हैं। हवन सामग्री भी जो है ना आपको मार्केट में मिल जाएगी। तो सबसे पहले जो है ना गौरी गणेश के नाम की आपको आहुतियाँ देनी है। उसके बाद जो है ना आपको नवग्रहों की आहुतियाँ देनी है। उसके बाद जो है ना भगवान शिव के किसी भी मंत्र से जो है ना आप ग्यारह, इक्कीस और इक्यावन आहुतियाँ जो है ना दे सकते हैं, अपने हिसाब से देख लें। और उसके बाद जो है ना अगर कोई मंत्र नहीं आता तो आपका जो भी गुरु मंत्र हो उससे भी जो है ना आप आहुतियाँ देते दे सकते हैं।
और उसके बाद जो है ना अगर कोई भी मंत्र नहीं आता तो नमः शिवाय के मंत्र से जो है ना इस तरह से आहुतियाँ दें और मीठे का जो है ना हवन अग्नि में जो है ना इस तरह से सभी देवी देवताओं के नाम का और भगवान शिव के नाम का, अपने पितरों के नाम का जो है ना पाँच बार इस तरह से आपको भोग लगाना है। और अग्नि में जो भी जिस तरह से जो है ना भोग लगाया जाता है तो बहुत जल्दी जो है ना हमारे देवी देवताओं तक, हमारे इष्ट देव तक जो है ना पहुंच जाता है। तो यहाँ पर मैंने पांच बार भोग लगा दिया है। उसके बाद जल का आचमन करवाना है और इस सरल विधि से जो है ना आप हवन, माता पार्वती को जो है ना आपको सुहाग का सामान ज़रूर चढ़ाना है। आप चाहें तो जब हमने माता पार्वती को श्रृंगार किया था, उनको रोली का टीका लगाया था, उस समय जो है ना आप माता पार्वती का श्रृंगार कर दें और इस तरह से जो है ना सुहाग दान भी कर दें आप। तो सुहाग की सामग्री आपको पता है, एक आप चाहें तो साड़ी ले सकते हैं, ब्लाउज़ का पीस ले सकते हैं, मेहंदी, महावर, चूड़ी। इस तरह से जो है ना आप pradosh Vrat का उद्यापन कर सकते हैं। और हाँ, आरती करने के बाद जल का अर्घ देना आप बिल्कुल ना भूलें। और pradosh Vrat के उद्यापन में कम से कम एक ब्राह्मण जोड़े को जो है ना आपको भोजन कराना है। जोड़े का मतलब होता है एक जेंट्स और एक लेडीज़, तो दोनों को जो है ना आप भोजन ज़रूर कराएं। और भोजन में जो है ना लहसुन प्याज का आपको प्रयोग नहीं करना है। और ब्राह्मण को और मतलब जोड़े को भोजन कराने के बाद ही आपको भोजन करना है। ऐसे नहीं है कि पहले आप भोजन कर लें बाद में जो है ना ब्राह्मण को करवाएंगे, तो ऐसा नहीं किया जाता। सबसे पहले आपको उन्हें भोजन कराना है। सुहाग का सामान आप किसी मतलब लेडीज़ को दान कर सकते हैं। अगर आपके यहाँ कोई मान्यदान है तो आप उन्हें दान कर दें, अगर कोई पंडितानी जी हैं तो आप उनको भी दान कर सकते हैं। और जिनको आपने घर पे खाना खाने के लिए बुलाया है उनको भी जो है ना आप दान कर सकते हैं। दान दक्षिणा दान कर दें। और जो भी आप दान पुण्य करना चाहते हैं तो वो आपकी इच्छा है कि आप इस व्रत के पूर्ण होने पर क्या दान करना चाहते हैं, ये आपकी मन की इच्छा है। तो वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। जय श्री राधे मित्रों, राधे राधे।